Good morning to all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम हमारे पाठ विनिर्माण उद्योग को एल्यूमिनियम परगनल जो होता है परगलन, उससे आगे बढ़ाएँगे। तो अभी हम बात कर रहे थे कि लोहा इस्पात के बाद जो भारत का एक प्रमुख प्रगलन जो उद्योग है वो कौन सा है? एल्यूमिनियम। इसका एक गुण है बहुत अच्छा, महत्वपूर्ण उद्योग धंधा, कई बार ये प्रश्न भी आ जाता है कि एक तो हल्का होता है, ये क्या होता है? हल्का। दूसरा, इसको जंग नहीं लगता, लोहे को जंग लग जाता है, इसको जंग नहीं लगता। तीसरी इसकी जो खास विशेषता है, कई बार ये प्रश्न आ जाता है एल्यूमिनियम की विशेषताएँ बताइए। उष्मा का सुचालक है, तो तांबे की जगह इसका इस्तेमाल कर सकते हैं हम। उष्मा का क्या है? ये सुचालक है। इसके अलावा लचीला भी है। क्या है ये? लचीला है। और नेक्स्ट जो इसका एक महत्वपूर्ण विशेषता है, अगर इसमें दूसरी धातु अगर मिला ली जाए, इसे कठोर बनाया जा सकता है। और जब ये कठोर बन जाता है तो इसका इस्तेमाल किसमें होता है? हवाई जहाज बनाने में। ये प्रश्न आता है बहुत बार कि जो एल्यूमिनियम है उसका किन किन क्षेत्रों में उपयोग करते हैं, तो किसमें करते हैं? हवाई जहाज बनाने में। क्योंकि अगर लोहे से हवाई जहाज बनाया जाएगा तो वो क्या होगा? वेट में भारी होगा, उड़ने में उसे दिक्कत आएगी। एल्यूमिनियम क्या होता है? कठोर भी हो जाता है और हल्का भी हो जाता है। इसे वायुयान जो है आसानी से वायुमंडल में क्या कर सकता है? उड़ सकता है। बर्तन बनाने में इसका काम होता है। इसके अलावा तांबा बहुत महँगा होता है और भारत में बहुत कम पाया जाता है, और अगर हम दूसरे देशों से उसको मंगवाते हैं तो बहुत ज़्यादा महँगा पड़ता है। इसलिए हम विद्युत के अंदर तांबे की जगह किसका इस्तेमाल करते हैं? एल्यूमिनियम का इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए, इसका विकल्प के रूप में इस्तेमाल करते हैं हम। इस्पात की जगह अभी हो ही गया कि लोहे की बनाने की बजाय हम जहाज किसकी बनाते हैं? शाबाश, एल्यूमिनियम की। दूसरा, तांबा अगर हमारे पास नहीं है तो किसका इस्तेमाल करते हैं हम? तार बनाने में एल्यूमिनियम का। और जस्ता और शीशे का विकल्प भी इसका इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो भी बहुत महँगा होता है। तो जो देश के अंदर जो एल्यूमिनियम जो प्रगलन क्षेत्र है वो कहाँ है? उड़ीसा में, पश्चिमी बंगाल, केरल, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के अंदर है। और वहाँ पर ये जो है बॉक्साइट से निकाला जाता है। बॉक्साइट जो हमारा अयस्क है उससे हम जो है जब शोधित करते हैं तो हमें किसकी प्राप्ति हो जाती है? कई बार आ जाता है, कई बार ये प्रश्न आ जाता है कि एल्यूमिनियम जो है वो किस पदार्थ से प्राप्त किया जाता है, तो किससे प्राप्त किया जाता है? बॉक्साइट से प्राप्त किया जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट जो हमारे पास जो पॉइंट आता है वो हम पहुँचते हैं रसायन उद्योग। कौन सा उद्योग है हमारे पास? रसायन उद्योग है। और जो सकल जो घरेलू उत्पाद है उसमें इसका निर्माण की परसेंट कितना है? तीन प्रतिशत है। कार्बनिक और अकार्बनिक दोनों ही वस्तुएँ जो हैं, दोनों ही क्षेत्रों के अंदर हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अब क्या चीज़ें हैं जो रसायन से बनती है? कृत्रिम जो वस्त्र हम तैयार करते हैं, अकार्बनिक जो रसायन है उसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? सल्फ्यूरिक जो अम्ल हम बनाते हैं, कृत्रिम जो वस्त्र हम यूटिलाइज करते हैं, प्लास्टिक जो हम बनाते हैं, गोंद का इस्तेमाल करते हैं, रंग रोगन करते हैं या डाई, इन ये सभी अकार्बनिक पदार्थ हैं और ये किसके अंतर्गत आते हैं? रसायन उद्योग के अंदर आते हैं। कहने का भाव ये हो, होता है कि जो वो उद्योग धंधे जिसमें रसायन को कच्चे माल के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और उससे नए माल को क्या किया जाता है? तैयार किया जाता है। उसके बाद में यहाँ नाइट्रिक अम्ल है, अक्सार है, सोडे का हम निर्माण करते हैं, ये सारे के सारे, या कास्टिक जो सोडा है वो भी हम निर्माण करते हैं उसका, जिसका इस्तेमाल जो है जंग को उतारने के लिए किया जाता है, दीवारों को साफ करने के लिए किया जाता है। साबुन हम बनाते हैं, उसका इस्तेमाल भी रसायन उद्योग के अंतर्गत ही होता है। ये सारे के सारे रसायन उद्योग में क्या होते हैं? कन्वर्ट होते हैं। जो कार्बनिक जो रसायन है उसके अंदर जो महत्वपूर्ण जो उद्योग धंधा है वो हमारा पेट्रो रसायन का कई बार आ जाता है। ये पेट्रो रसायन से आप क्या समझते हैं? तो जिसमें कार्बनिक रसायनों का इस्तेमाल करके नई वस्तुओं का निर्माण किया जाता है, तो वो क्या है हमारे पास? कृत्रिम वस्त्र है, कृत्रिम रबड़ है, प्लास्टिक है, रंजक पदार्थ हैं, दवाइयाँ हैं और औषध रसायनों के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। आपने कई बार नाम सुना होगा, ये औषध दवाइयों के बारे में बता देता हूं मैं आपको। होम्योपैथी की जो दवाइयाँ बनती है, होम्योपैथिक की जो दवाइयाँ होती है वो सारी इन्हीं रसायनों से क्या की जाती है? तैयार की जाती है, इसी से तैयार होती है, सारे रसायन होते हैं। इसके अलावा जो है ये जो उद्योग है वो तेल शोधनशालाओं और पेट्रो रसायन संयंत्रों के क्या होते हैं? समीप होते हैं, इसलिए इनको क्या बोला जाता है? पेट्रो रसायन। अभी जो ये हम अध्ययन कर रहे थे इन पदार्थों का, उनके अंदर कुछ एक ऐसे उद्योग धंधे जिनको क्या बोला जाता है? पेट्रो रसायन बोला जाता है। तो पेट्रो रसायन में आते हैं हमारे पास ये प्लास्टिक है, रंजक जो पदार्थ हम इससे क्या करते हैं? तैयार करते हैं। अब हमारे पास जो नेक्स्ट जो पॉइंट्स आता है वो आ जाता है उर्वरक उद्योग। खेती के लिए जो हम कृत्रिम जो है खाद का जो इस्तेमाल करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? उर्वरक कहते हैं। ये दो प्रकार की होती है हमारे पास। एक तो होती है खरा, खाद। खाद तो क्या होती है? प्राकृतिक होती है। क्या होती है? प्राकृतिक। और उर्वरक क्या होती है? कृत्रिम होती है। ये अंतर है। जो प्राकृतिक खाद है वो हमारी कैसे होती है? गोबर है जैसे, या फिर जो वृक्षों के जो पत्ते हैं जो गल सड़ जाते हैं उससे जो हम निर्मित करते हैं, पशुओं का जो मूत्र होता है उससे हम निर्मित करते हैं, वो सारी क्या होती है? खाद कहलाती है। लेकिन वो हमारी खेती को जो उसका बेस है या उसकी जो आवश्यकता है उसको पूर्ण नहीं कर पाती है। उसमें बहुत से पोषक तत्वों की क्या रह जाती है? कमी रह जाती है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं? कृत्रिम जो खाद पे निर्भर करते हैं जिसे उर्वरक कहते हैं। कौन कौन से हैं वह मैं कुछ एक के नाम बता रहा हूं। यूरिया, डीएपी, पोटास, जिंक, सल्फर, ये सारी की सारी जो है हमारे पास मानव निर्मित खाद है, जिसको क्या बोला जाता है? उर्वरक बोला जाता है। क्या बोला जाता है? उर्वरक बोला जाता है। इसके इस्तेमाल से क्या होता है, जो भूमि की जो उपजाऊ शक्ति है वो क्या रहती है? बनी रहती है। और हम बहुत अच्छा क्या कर सकते हैं? उत्पादन कर सकते हैं, जिससे जो उद्योग खेती पर आधारित है उनको कच्चा माल जो है सप्लाई करने में क्या होती है? आसानी होती है। हालांकि जो हमारे मुख्य जो पोषक जो उर्वरक हैं उनमें हमें ज़रूरत किसकी पड़ती है? नाइट्रोजन की। और ये सबसे ज़्यादा किस में होती है? यूरिया में होती है। किस में होती है? यूरिया में होती है। डीएपी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी जो ज़रूरत होती है वो हमें किसकी होती है? फास्फेट की ज़रूरत होती है। ये जिंक के अंदर जो है पाई जाती है हमारे पास, जिसका हम इस्तेमाल कर, करते हैं। और तीसरी हमारे पास होती है पोटास। और सबसे बड़ी जो समस्या है पोटास की, वो हमारे यहाँ उपलब्ध नहीं है, भारत में नहीं है ये, इसलिए हम इसे क्या करते हैं, दूसरे देश से मंगवाते हैं, इसलिए थोड़ा सा महंगा भी पड़ता है। क्या पड़ता है ये? महंगा भी जो है पड़ता है। उसके बाद में धीरे धीरे जो उर्वरक उद्योग है वो देश के अंदर बहुत फैला है। किसके बाद? हरित क्रांति के बाद। अभी ये कहाँ कहाँ लगा हुआ है? गुजरात में बनते हैं, तमिलनाडु में तैयार किया जाता है, पंजाब में तैयार होती है और केरल में। ये उद्योग धंधे यहाँ लगे हुए हैं। इसके अलावा राजस्थान में भी, बिहार में भी, पश्चिमी बंगाल में भी कुछ एक ऐसे राज्य हैं जहाँ उत्पादन किया जाता है, लेकिन जो 50% जो उत्पादन है वो ये राज्य करते हैं। कई बार ये आ जाता है प्रश्न कि 50% से अधिक उत्पादन जो करते हैं उसमें शामिल जो है राज्यों के नाम बताइए, तो गुजरात, तमिलनाडु, पंजाब और क्या है, केरल है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास उद्योग आता है वो आता है सीमेंट उद्योग। अब आपने बड़े बड़े मकान बनते हुए देखे होंगे, बहुमंजिली इमारतें बनती हुई देखी होंगी, पुल बनते हुए देखे होंगे, बड़े बड़े कारखाने बनते हुए देखे होंगे। ये सारे का निर्माण किससे किया जाता है? सीमेंट से किया जाता है। ईंट के साथ जो है हम किसको यूटिलाइज करते हैं? सीमेंट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बड़े बड़े जो बाँध बनाए जाते हैं, हवाई अड्डे बनाए जाते हैं, इन सब में इसका क्या होता है? निर्माण के अंदर एक आवश्यक हमारे पास वस्तु है या तत्व है। अब इसको हम निर्मित कैसे करते हैं? कई बार ये प्रश्न आ जाता है कि सीमेंट का निर्माण किससे किया जाता है, तो क्या क्या मिलाते हैं? चूना पत्थर, ध्यान दीजिएगा, सिलिका और जिप्सम, इन तीनों को जो है मिलाते हैं तो हम किसका निर्माण करने में सक्षम हो जाते हैं? सीमेंट का निर्माण करने में सक्षम हो जाते हैं। इसके लिए दो तीन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। एक तो रेल परिवहन चाहिए, क्योंकि ये जो निर्माण किया जाता है सीमेंट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँचाने के लिए क्या चाहिए हमें? रेल चाहिए। क्या चाहिए? रेल फर्स्ट। तो दूसरी जो बात होती है, हमें क्या चाहिए? कोयला चाहिए, और इसके साथ साथ में हमें क्या चाहिए? विद्युत भी चाहिए। ये चीज़ें अगर हमें कहीं अवस्थित अवस्था में मिल जाती है तो वहाँ पर सीमेंट उद्योग का हम प्रचार और प्रसार कर सकते हैं। तो इसकी जो सबसे ज़्यादा इकाई है वो कहाँ लगी हुई है? गुजरात में लगी हुई है। और वहाँ जितनी भी हम सीमेंट का निर्माण करते हैं वो देश के अलावा जो है खाड़ी के देशों में भेजा जाता है, जो पत्तन है गुजरात के, वहाँ से। भारत में सीमेंट का जो पहला कारखाना है वो रानीपेट में लगाया गया था, चेन्नई में 1904 के अंदर। उसके बाद हमने धीरे धीरे जो गुणवत्ता में इसके सुधार किया है और देश के अंदर भी इसकी घरेलू मांग बढ़ी है, क्योंकि अब देखोगे आपको हर जगह जो मकान आपको पक्के बने हुए दिखाई देंगे। हर दिन जो है हम देश के अंदर पुलों का निर्माण कर रहे हैं, नहरों का हम निर्माण कर रहे हैं, तो उसके लिए जो है देश के अंदर इसकी मांग बहुत बड़ी है। इसके अलावा भी जो एशिया के बाज़ारों में भी इसकी जो है मांग है, और ये उद्योग जो है उत्पादन के अंदर और निर्माण निर्यात के रूप में हम प्रगति कर रहे हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारे पास आता है वो आता है मोटर गाड़ी। जो कार हम बनाते हैं, बस हम देखते हैं, मिनी ट्रक हम देखते हैं, स्कूटर, तिपहिया जो वाहन चलते हैं, वो सारे के सारे कहाँ पर निर्मित होते हैं? मोटर गाड़ी उद्योगों में निर्मित होते हैं। और ये इसके महत्वपूर्ण जो केंद्र है वो हमारे पास कहाँ है? दिल्ली, गुड़गांवा, मुंबई, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, लखनऊ, इंदौर, हैदराबाद, जमशेदपुर और बेंगलोर। ये हमारा जो है मोटर गाड़ी जो है उद्योग है। और उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट उद्योग हमारा यहाँ पर आ रहा है और वो है सूचना प्रौद्योगिकी और इलेक्ट्रॉनिक उद्योग, और इसकी जो राजधानी है वो बेंगलोर है। आजकल इसका नाम बंगलुरु है। क्या हो गया है? बंगलुरु। इसके अंदर क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ। टेलीफोन, टेलीविज़न, कंप्यूटर, रडार, ये चीज़ें निर्मित की जाती है। और सॉफ्टवेयर, दो प्रकार की सॉफ्टवेयर होते हैं कंप्यूटर डिपार्टमेंट में, एक हार्डवेयर होता है और दूसरा क्या होता है, सॉफ्टवेयर होता है। तो ये सूचना प्रौद्योगिकी के अंदर इसका क्या होता है, इस्तेमाल होता है। तो ये सबसे ज़्यादा कहाँ पर बनते हैं, साउथ जो के अंदर जब हम जाएंगे तो कर्नाटक के अंदर इसका सबसे ज़्यादा क्या किया जाता है, निर्माण किया जाता है। ये देखिए, अभी मैं थोड़ी देर पहले आपको बता भी रहा था कि बेंगलुरु भारत की इलेक्ट्रॉनिक जो राजधानी है। इसके अलावा जो महानगर है भारत के, मुंबई, दिल्ली, चेन्नई और कोलकाता, उसके अलावा हैदराबाद और पुणे और लखनऊ में भी है। और इस उद्योग का सबसे ज़्यादा जो संकेंद्रण है वो कहाँ पर है, कई बार ये प्रश्न आ जाता है, तो बेंगलुरु, नोएडा, मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद और पुणे। और भारत जो है पूरे विश्व के अंदर सबसे ज़्यादा सॉफ्टवेयर जो है विश्व को निर्यात करने वाला पहला देश है। सूचना प्रौद्योगिकी के अंदर सबसे ज़्यादा जो है सॉफ्टवेयर भारत के बन के कहाँ पर जाते हैं, विदेशों में जाते हैं। सबसे ज़्यादा जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट आता है वो आता है कि इतने ज़्यादा उद्योग धंधे हमने लगाए हुए हैं तो उद्योग धंधों से औद्योगिक प्रदूषण भी होता है और पर्यावरण का निम्नीकरण भी होता है। क्योंकि हम स्वयं जानते हैं किसी भी देश के जो उद्योग धंधे हैं उनके निर्माण के अंदर जो सबसे ज़्यादा जो कारक है वो क्या काम करता है, उद्योग काम करता है। क्योंकि द्वितीयक और तृतीयक जो क्षेत्रक है वो कब आएंगे, द्वितीयक और तृतीयक जो क्षेत्रक है वो तभी आ पाएंगे जब देश का क्या होगा, औद्योगिक विकास होगा। देश का जब औद्योगिक विकास होगा तो चिमनियों से जो निकलने वाला धुआं है वो क्या करेगा, पर्यावरण को प्रदूषित करेगा। ये एक बहुत बड़ी जो है समस्या हमारे सामने क्रिएट हो रही है। बहुत बड़ी समस्या का हम जो है यहाँ पर दो चार हो रहे हैं। और पर्यावरण जब प्रदूषण होता है तो मानव के स्वास्थ्य के ऊपर, वनस्पतियों के ऊपर उसका उसका बहुत बुरा क्या पड़ता है, प्रभाव पड़ता है। तो अब हम यहाँ बात करेंगे कि उद्योगों से को किस किस प्रकार का प्रदूषण होता है। तो महत्वपूर्ण रूप से चार प्रकार के प्रदूषण होते हैं। नंबर एक वायु, दूसरा जो प्रदूषण है जल, तीसरा जो प्रदूषण है ध्वनि, और चौथा जो प्रदूषण है वो इससे किसका होता है, भूमि का होता है। जो चौथा जो प्रदूषण है वो किसका होता है, भूमि का होता है। और इन सभी प्रदूषणों के बारे में हम हमारी आगे की कक्षा में अध्ययन करेंगे। Thank you.